नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, सिद्धार्थ पिठानी तो आपको याद ही होगा। जी हां, आपको बता दें सिद्धार्थ पिठानी का एक बड़े ड्रग्स स्मगलर, ड्रग्स पेडलर से दोस्तों संबंध निकलकर सामने आ रहा है। और NCB की टीम ने जब सिद्धार्थ पिठानी से पीट पीट कर सारी सच्चाई उगलवाने की कोशिश की है तो अब सिद्धार्थ पिठानी ने दोस्तों एक के बाद एक बड़े खुलासे करने चालू कर दिए हैं। और उसी में सिद्धार्थ पिठानी ने एक ऐसा खुलासा कर दिया है जिसका नाम सीधे सीधे सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों से जा जुड़ा है। और दोस्तों, आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता चलने वाला है कि अब जो सुशांत सिंह राजपूत के कातिल हैं वो हर हाल में पकड़े ही जाएंगे। जी हां, आपको बता दें सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों की तलाश तो दोस्तों सीबीआई की टीम लंबे टाइम से कर रही थी, लेकिन जब सुशांत केस में ड्रग्स की बातें सामने आई तो हर कोई हैरान रह गया और सभी को पता चल गया कि सुशांत सिंह राजपूत केस में बहुत बड़ी गड़बड़ी हुई है और ड्रग्स को लेकर तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो अभी भी सामने नहीं आ पाई हैं। इसके बाद सिद्धार्थ पिठानी एकमात्र मोहरा बचा था जो कि ड्रग्स केस में कई सारे बड़े खुलासे कर सकता था और सिद्धार्थ पिठानी से ही NCB की टीम ने पूछताछ करना शुरू कर दिया और जानना चाहा कि सिद्धार्थ पिठानी आखिरकार सच क्यों नहीं बता रहा है और क्या वजह है सुशांत सिंह राजपूत केस की और क्या एक्चुअल सच्चाई है। इसके बाद जो सिद्धार्थ पिठानी ने खुलासा किया उसे सुनने के बाद सभी के होश उड़ गए और सिद्धार्थ पिठानी के दोस्तों कई ड्रग्स पेडलर से संबंध निकलकर सामने आ रहे हैं। और खबर यह है कि ये ड्रग्स पेडलर सुशांत सिंह राजपूत को भी जानते हो सकते हैं, यानी कि अब सिद्धार्थ पिठानी दोस्तों कई बड़े खुलासे करने वाला है और सुशांत सिंह राजपूत केस में सारी सच्चाई सामने आएगी और दूध का दूध और पानी का पानी होगा। और ड्रग्स पेडलर जिन पर सीबीआई की नजरें टिकी हुई हैं वही बताएंगे कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ उन्होंने क्या किया और कैसे सुशांत सिंह राजपूत को खत्म करने में या फिर सुशांत के घर तक ड्रग्स पहुंचाने में उनका हाथ था। तो NCB और सीबीआई की टीम अब सिद्धार्थ पिठानी से सारा सच उगलवा चुकी है और ये केस अब सॉल्व होने की कगार पर है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।